नमस्कार, मैं Akshita Jain I M S today में आपका स्वागत करती हूँ और आज हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी शख्सियत जिनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतना कम है, श्री अतुल गंगवार जी, जो कि एक डायरेक्टर, राइटर और प्रोड्यूसर हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद, आपका धन्यवाद, आपने मुझे बुलाया और मैं एम एस के जो दर्शक मुझे देख रहे हैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ।
सर, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आपने फ़िल्म की दुनिया में कदम तब रखा जब आपने उन्नीस सौ चौरानवे में Delhi university film appreciation society की स्थापना करी। तो इस फील्ड में आपने इतने साल गुजारे हैं, आपने इसको बढ़ते और बदलते हुए देखा है, तो वह कौन से बड़े बदलाव हैं जो आपने अभी तक अनुभव करे हैं?
देखिए, सबसे बड़ा बदलाव तो जो देखने में आया वो है टेक्नोलॉजी का। टेक्नोलॉजी से मतलब ये है कि जब मैंने काम करना शुरू किया तो लो बैंड टेप पे काम होता था, टेप्स पर काम होता था। लो बैंड से हाई बैंड, हाई बैंड से बीटा, बीटा से डिजी बीटा, और आज डिजिटल हो गया है पूरा का पूरा टेक्नोलॉजी। तो एक तो सबसे बड़ा बदलाव हुआ टेक्नोलॉजी का, जो मेरे अपने सामने में देखा। दूसरा, कंटेंट में भी बहुत बदलाव हुआ उस समय, क्योंकि जब मैंने काम करना शुरू किया था तो बहुत कम अवसर थे। दूरदर्शन एक अवसर था काम करने का और जी ने अपने कुछ चैनल शुरू किए थे। और अगर आज हम देखें इस पूरे विस्तार को, तो अब आपके पास डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, YouTube है, फेसबुक है, बाकी सारी चीज़ें हैं। तो कंटेंट की दृष्टि से भी प्लेटफॉर्म्स का बहुत विस्तार हुआ। OTT, cinema, television, satellite channels, मतलब ये सारे परिवर्तन मैंने अपने सामने देखे।
सर, आपने अभी कंटेंट की बात की और जैसा कि हम सब जानते हैं आप एक मंजे हुए कंटेंट राइटर हैं, तो मैं ये जानना चाहूँगी कि जब आप कंटेंट लिखते हैं तो आप किस थॉट प्रोसेस से गुजरते हैं जिससे आपका जो कंटेंट है वो निखर कर आता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कंटेंट जब लिखते हैं, जब मैं लिखता हूँ, हर एक का लिखने का तरीका अलग होगा, क्योंकि लिखने की कोई ग्रामर नहीं है। दो जमा दो चार नहीं है, दो जमा दो पाँच भी हो सकता है, ग्यारह भी हो सकता है, बारह भी हो सकता है। लेकिन जब मैं लिखता हूँ तो जब मैं किरदारों का चयन करता हूँ, या मैं जैसे जब मैंने लिखना शुरू किया तो डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स लिखा करता था, तो फैक्ट्स पर बहुत काम करना पड़ता है उसमें। और आपको कंटेंट राइटिंग में एक सबसे बड़ी चीज़ काम आती है भाषा। आप चाहे अंग्रेज़ी में लिखें चाहे हिंदी में लिखें, आपका, आपके पास भाषा की पकड़ होनी बहुत ज़रूरी है। दूसरा, मुझे लगता है कि आपके पास नॉलेज बहुत होनी चाहिए। हम दो चीज़ों में हमेशा घालमेल करते हैं, एक इन्फॉर्मेशन और एक नॉलेज। इन्फॉर्मेशन कई बार गलत भी आपके पास हो सकती है, लेकिन अगर आपके पास उस विषय की नॉलेज है तो आप उस विषय पर बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। तो जब मैं लिखता हूँ तो कम से कम मैं जिस सब्जेक्ट पर लिख रहा हूँ उसके बारे में पूरी नॉलेज इकट्ठी करता हूँ, रेफरेंसेस इकट्ठी करता हूँ, मैं पढ़ता हूँ और उसके बाद लिखना लिखता हूँ। तो मुझे लगता है कि उससे कंटेंट में जो मैं जो लिख रहा हूँ उसमें थोड़ा सा डेप्थ आती है और यथार्थ मतलब सच्चाई आती है जो कनेक्ट करती है लोगों को। तो शायद उसकी सफलता का कारण ये होगा।
सर, जिस फील्ड में आप हैं उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पेशेंस, धैर्य, जो कि आज की इस पीढ़ी में थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि पेशेंस आज की पीढ़ी में भी है, कम या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन मैं जैसे मैंने कहा ना कि रीडिंग, अध्ययन करना, चीज़ों के बारे में पढ़ना, शायद वो इस पीढ़ी में थोड़ा कम है, क्योंकि जब तक आप चीज़ों को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो जब आप काम करना शुरू करेंगे, और पढ़ना केवल लेख नहीं है, लिटरेचर नहीं है, न्यूज़ नहीं है, आप अपने लीजेंड्स जो जो जिस फील्ड में आप काम करना चाहते हैं, आप अच्छे डायरेक्टर्स की बायोग्राफी पढ़िए, अच्छे राइटर्स की पढ़िए, अच्छे एक्टर्स की पढ़िए, अच्छे सिनेमाटोग्राफर की पढ़िए, अच्छे साउंड उसकी पढ़िए, और पढ़ने का समय नहीं तो अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज देखिए। वो कहीं ना कहीं आपको आपका जो एक सब्र है उसको बढ़ाता है। क्योंकि आजकल क्या है ना, इंस्टेंट्स का ज़माना है कि आज आपने तुरंत कोई चीज़ देखी, सोची और फिर उसके बाद में आपने तय कर दिया कि नहीं ये भी फटाफट हो जाएगा। It's not a two minutes noodles thing, है ना। इसके लिए थोड़ा सा जिस प्रोफेशन में हमें उसमें थोड़ी सी गंभीरता चाहिए, और उस गंभीरता के साथ ही फिर हमने ऐसा सृजन करना है कि उसमें हास्य भी हो, उसमें व्यंग्य भी हो, उसमें राजनीतिक चेतना हो, सामाजिक चेतना हो, उसका करना चाहिए।
सर, इस फील्ड में और आगे जीवन में आगे आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए आप हमारे दर्शकों को क्या सलाह देना चाहेंगे?
देखिए, न केवल इस फील्ड में चुनौती हर जगह है, हर फील्ड में है, और आने वाले समय में क्योंकि हम लोग जो यंगस्टर्स हैं, आप लोग, उनके लिए चुनौती इसलिए भी बनती है क्योंकि आज हम, हमारी जो भावी पीढ़ी है, ये जो हमारी वर्तमान पीढ़ी है, ये टेक सेवी हो गई है। आपकी ज़िंदगी ना मोबाइल में हो गई है। आप जो चाहते हैं उसमें वो देखते हैं, जो चाहते हैं वो करते हैं। लेकिन मेरा कहना यह है कि समाज में आपके लिए आपके दोस्त, मित्र, परिवार, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। यही आपको जीवन में आपके संघर्षों से लड़ने की ताकत देता है। तो मेरा कहना यह है कि आप टेक सेवी होइए, आधुनिक जो आपके पास जो आपके पास साधन है उनका उपयोग करना सीखिए, लेकिन अपने मित्रों को मत भूलिए, अपने रिश्तों को कभी मत भूलिए, अपने माता पिता को कभी मत भूलिए। क्योंकि हाँ, ये कई बार बुरा लगता है कि आप कोई चीज़ कहेंगे तो उसके बारे में ना सुनना पड़ेगा, शायद आपके मोबाइल आपको ना नहीं करता इसलिए आपको अच्छा लगता है, या आपका जो गेम हैं या जो आपका कंप्यूटर है वो आपको ना नहीं करता, लेकिन नहीं, ना सुनने की आदत डालिए, क्योंकि इससे आप जीवन में संघर्ष करने की ताकत एकत्र करेंगे। और फिर मैं कहूँगा अपने परिवार, अपने मित्रों को कभी मत छोड़िए, और ये फिर आपको दुनिया के हर चैलेंज को पूरा करने में मदद करेंगे।
धन्यवाद सर, आपके कीमती समय के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मैं Akshita jain, कैमरामैन Prithvi Kakkar के साथ IMS TODAY से।